ओनलाइन पढ़ाकू चैनल की तरफ से आप सभी को गुरु पुर्णिमा की हार्दिक शुब कामने आज मैं संद कबीर की इस दोहे की माध्यम से उन सभी गुरुओं को शत शत नमन करती हूं जो अपने अच्छी माल्ग दर्शन के माध्यम से अपने शिश्य को एक अच्छी भविश्य की तरफ जाने के लिए प्रेरित कर रहे हैं गुरु गोबिंद दो खड़े काके लागों पाए बलिहारी गुरु आपने गोबिंद दियो बताए कबीरा गुरु पारसे को अंते रो जानत है सब संत वहलोहा कंचन करे ये करेली महंत कबीरा ये करेली महंत इस दोहे का अर्थ है कि यदि आपके सामने गुरु और इश्वर दोनों खड़े हो जाएं तो आप सबसे पहले किसके चरणों में अपने असर जुकाना चाहेंगी तो ऐसी स्थिति में गुरु के श्री चरणों में शीर जुकाना ही उत्तम है क्योंकि गुरु के ही प्रसाच से हम शिष्य गोविंद के दर्शन को करने का सौभागे प्राप्त करते हैं उस गुरु की महानिता को पार पाना संभव नहीं है जो शिष्य को भी स्वयम अपने समान ही महान बना देता है गुरु और पारस के अंतर को सभी ग्यानि पुरुष जानते हैं पारस मनी के विशय में सारा जगत जानता है कि पारस के स्पर्ष से लोहा सोना बन जाता है पर गुरु ऐसे पारसें जो शिश्य को सोना नहीं बल्कि स्वयम के समान ही पारस बना देते हैं अर्थात महान बना देते हैं उसे ब्रह्म ज्यान का अमृत पिला कर उसके भगवत दर्शन का मार्ग दिखा कर उसे अपने जैसा ही बना लेते हैं एक बाफ फिर से आप सबको गुरु पुर्णिमा की हार्दिक शुपकामनाई